जो टूट कर भी मुश्कुरादे उसे कोई नहीं हरा सकता है नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपका दिल से स्वागत है दोस्तों हर व्यक्ति अपने जीवन में सफल होने की चाहत रखते हैं अक्सर लोग अपने लक्षे को पाने की पूरी कोशिश करते हैं लेकिन कुछ छोटी छोटी बातों पर ध्यान ना देने की कारण से वो असिपल हो जाते हैं जीवन में आगे बढ़ने के एक खास नियम है पहला नियम है लक्षे पर ध्यान के इंदेत करना अमीर लोग हमेशा स्पस्ट और मापने योगे लक्षे निर्धारित करते हैं वे जानते हैं कि वे क्या चाहते हैं और इसे प्राप्त करने के लिए एक योजना बनाते हैं विन्यमे तूप से अपने काम और प्रगती की समीक्षा करते हैं और आवशक्ता अनुसार योजना में बदलाव करते हैं वो अपनी उजा को महत्वकूर्ण कारियों पर लगाते हैं ध्यान के इंदेत रहने से लोग अपने लक्षे से नहीं भटकते हैं दूसरा नियम है वितिया अनुशासनमी लोग अपने पैसे को लेकर बहुत ही अनुशासित होते हैं वो बजट बनाते हैं और उसका पालन करते हैं बजट बनाकर चलने की वज़ेसे यह लोगा नावशक खर्चों से बज़ जाते हैं यह लोग पैसर को पास रखने की बढ़ाय निवेश करने पर ध्यान देते हैं यह लोग अपने कर्ज को कम करने का प्रयास करते हैं और अपनी बज़त बढ़ाते हैं तीसरा नियम है जोखिम लेना अमीर लोग जोखिम लेने से नहीं डरते हैं वे जानते हैं कि बिना जोखिम के कोई भी बड़ा एनाम नहीं मिलता है यह लोग नए अफसरों की तलाश में रहते हैं और अपनी युजनाओं पर विश्वास करते हैं हाला कि यह लोग गेर जिम्मिदात तरीके से कोई काम नहीं करते हैं और हर कदम बहुत सोच समझ कर उठाते हैं चौथा नियम है कड़ी मेहनद और लगवन अमीर लोग सफलता के लिए कड़ी मेहनद करते हैं वे समय और उपजा लगाने के लिए तयार रहते हैं ये लोग कभी हार महीं मानते और अपने लक्षेओं को प्राप्त करने के लिए लगातार प्रयास करते हैं ये नए कौशल सीखने और खुद को बेहतर बनाने के लिए भी हमेशा तयार रहते हैं पांच वान्यम है सकारात्मक सोच अमीर लोग सकारात्मक सोच रखते हैं ये लोग अपनी क्षमताओं पर विश्वास करते हैं और अपनी सफलता पर यकीन करते हैं यह लोग नकारात्मक विचारों से दूर रहते हैं और मुश्किलों का सामना करने के लिए तैयार रहते हैं सकारात्मक सोच उने प्रेरित रखती है और उनकी उर्जा को बढ़ाती है सकारात्मक सोच से यह जीवन में लगतार आगे बढ़ते जाते हैं दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके चानल को सब्सक्राइब जरूर करें इसे हमें वीडियो बराने का मोटिवेट मिलता है दोस्तो धन्यवाद